Hello friends, welcome back Nisixom Thread. Friends, आज देखिए हम ये वाली बॉर्डर का पैटर्न सीखेंगे। बहुत ही खूबसूरत है और बनाने में बहुत ही आसान है। ये जो है आपको दो सिलाइयों के पैटर्न है और दो सिलाइयाँ ही बार बार आप रिपीट कीजिएगा तो इस तरह का ये पैटर्न बन करके आएगा। आप जितना चाहें उतना बॉर्डर में बना सकती हैं या फिर इसे आप ऊपर जो है कार्डिगन में भी डाल सकती हैं, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो चलिए इस पैटर्न को आज हम देखते हैं बनाने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, इस बॉर्डर को बनाने के लिए हमने जो है चौदह के मल्टीपल में ट्वेंटी एट फंदे लिए हैं और आठ फंदे हमने एक्स्ट्रा लिए हैं। तो चलिए रो वन हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला फंदा हम इस तरह से स्लिप करेंगे और तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो और ये तीन। तीन फंदे हमने सीधे बुने हैं और एक फंदे हमने स्लिप किए हैं। आप चाहें तो इसे बुन भी सकते हैं। यानी टोटल चार फंदे हमने बनाए हैं। उनको आगे लेकर के आएंगे। अब पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे हमने सीधे बना लिए हैं। अब तीन फंदों का एक करेंगे। तो इस तरह से हम लेंगे तीन फंदे। अभी फर्स्ट टाइम है ना, तो ये थोड़ा टाइट है, धीरे धीरे लूज हो जाए। देखिए ये तीन फंदे हमने ले लिए हैं। इन तीन फंदों का हम इस तरह से एक करेंगे। तीन फंदे का एक हो गया है। फिर से पांच फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। उनको आगे लेकर के आएंगे और ये एक फंदे सीधे बुनेंगे। अब देखिए तो ये जाली वाला फंदा जो है यहाँ से अब हम स्टार्ट करते हैं। तो ये चार फंदे हमारे एज एज के मान लीजिए, तो दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, ठीक है। तो चौदह फंदे हो गए। तो इन्हीं चौदह फंदों को हम आगे रिपीट करेंगे। तो देखिए ये क्या हमने जाली वाला जो यहाँ फंदा है वहाँ से हमने स्टार्ट किया है, तो फिर से हम जाली बनाएंगे ना यहाँ से, ठीक है। तो उनको हम आगे लेकर के आएंगे और इस तरह से हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पाँच फंदे हमने सीधे बुने हैं। अब तीन फंदों का एक करेंगे, ठीक है, बैक लूप से इस तरह से, ठीक है। तो तीन फंदे का एक हो गया। अगेन पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं, उनको आगे लेकर के आएंगे और ये एक फंदे सीधे बुनेंगे। तो ये फोर्टीन फंदे और फोर्टीन फंदे हमने रिपीट कर लिए हैं। अब ये एजेज के जो हमारे चार फंदे हैं इसको हम इस तरह से सीधा बुन लेंगे। आप इन्हीं फोर्टीन फंदों को बार-बार रिपीट कीजिएगा तो ये आगे पैटर्न बनता जाएगा। अब देखिए ये राइट साइड की हमारी सिलाई बुना गई है। अब उल्टी साइड पे हम आ गए हैं, तो उल्टी साइड पे हम सारे फंदे जो हैं उल्टे बुनेंगे। ये हमारी रो टू है जिसे हम सारा उल्टा बुन करके कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स I hope आपको हमारा पैटर्न अच्छा लगता होगा और अगर प्लीज़ अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन कभी मिस ना हो। तो देखिए यही दो सिलाइयाँ आपको बार-बार बनानी है तो ये इस तरह का पैटर्न बनेगा, ठीक है। तो चलिए मैं एक सिलाई और बना करके दिखाती हूँ फिर से। तो चार फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे हमने सीधे बुन लिए, ठीक है। अब यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होता है तो उनको आगे लेकर के आएंगे, पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पाँच फंदे हमने सीधे बुने हैं। अब ये तीन फंदों का एक करेंगे इस तरह से। तीन फंदों का एक हमने कर लिया है। पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं। उनको आगे लेकर के आएंगे, एक फंदे सीधे बुनेंगे, फिर से उनको आगे लेकर के आएंगे और पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब तीन फंदों का हम एक करेंगे बैक लूप से इस तरह से। पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। उनको आगे लेकर के आएंगे, एक फंदे सीधे बुनेंगे। अब ये एजेज वाला जो फंदा है सारा उसे हम सीधा बुन लेंगे।
उल्टी साइड पे आते हैं हम, सारे फंदे हम उल्टी साइड पे उल्टे बुनेंगे। तो देखिए ये इस तरह से हमारा बनना स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे हमारा कर्व भी बन गया है। तो इसी तरह से ये पैटर्न बनेगा। अब बार बार यही दो सिलाइयाँ रिपीट कीजिएगा तो इस तरह से पैटर्न बनेगा। I hope आपको ये पैटर्न अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स, और अगर आपको ये पैटर्न अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।